सो फिजिकल क्यमेस्ट्री को बारे मां हामी कुरा गर्न गई रहा छों इस मां थुप्रे कोस्टन छा डिफिरेंस और हरो ले लिनु उन छा चेप्टर वाइच आज अको डिस्कासन मां हामरो पालो भागो छा वलुमेट्रिक अनलाइसेस शुरु-शुरु मां हामी गरे काई अब यो क्लास जुन छा टोटली टोटली फोकस्ट अन एनिवे इग्जामिनेशन टोटली सो अबजेक्टिव को कुरा पहला गर्या के थियां फेरी गर्छों नाई अईले अब टोटली फोकस्ट प्लस टु मां प्रोसेस के हो हाउ टु साल्व परहे के छाऊ फर्स्टम दि अब प्रिबोड पनि दिनु भाब छा शो एसमा भणूबड नेखासे के छाइना अत्योजुन कुने-कुने-कुने डाउट चा तो सोधन पाईयो मझाले सोधन जेपनी पाईयो कुने डाउट छा बने एदा तीरे कुरा गर्धाखेरी फ़स्ट मां थोरे यो पुरानो पै प्राइसेस गर्दा खेरी के पाई हो भन्ने यो जुन कोश्चन हरू दिये को छा फास्ट माँ अबजेक्टिब कोश्चन हुन छा तो मोडेल को हिसाब ले आई हन्रेड परसेंट फिक्स अलिगार आई छा तर पैटर्न फालो गर्णू पर्ने हो भन्ने फास्ट माँ फर्स्ट माँ अबजेक्टिब कोश्चन एउटा भॉलुमेट्रिक अनलाइसिस चेप्टर बाटा होला सेकेंड माँ आयनिक इक्किलिब्रियम बाटा दियेको छा अबजेक्टिब कोश्चन को कुरा कर दे थियो हन्रेड ऐ परसेंट फिक्स ता ना भनाओ कि नगी कंट्री आमरो आमिलाए थाब हागे कुरा हो तर ये दी एनिवी ले दियेको मोडेल हो भन्ने 79 माँ दियेको थियो रह यो केही हद्समा फ़लोपनी कर आछा तो एनिवी माँ दियेको मोडेल को हिसाबले यो जुन भने आछा फर्स्ट 11 ओटा अबजेक्टिब कोश्चन होन्छा आम यहां बाटा मेटल बाटा अब कोपर बाटा हो अथवा जिंक बाटा हो अथवा मरकरी बाटा हो तर हुन्छा चाहिए यह उटा आरन बाटा दियेको छा और को इथार नाइट्रो बेंजिन कार्बोजाइलिक एसिद हैलो अलकेन अल्डिहाइट यो पांच ओटा चेप्टर और गेनिक बाटा लियेको छा बनना ले 4, 2, 6, 5, 11 अबजेक्टिव कोश्चन को लागी सेकेंड मां ग्रूप B को फाइब मांक्स को कोश्चन मां एसरी पैटर्न दियेको थियो मोडेल प्रोवाइड़ बाइनिभी फाइब मांक्स को एउटा कोश्चन वालुमेटिक एनला अब एसमा कईले काई फ्लेक्जिवल हुना सक्छा है आमी के फ्लेक्जिवल हुन छा बनने केमिकल कानेटिक्स वो ठाओ मां आरको चेप्टर आई दियो तेसो भाइब फेरी लॉंग कोश्चन मां चेप्टर चेंज भई आल छा तो बॉलुमेट्री केमिकल एलेक्टरो कैम फेजिकल केमेस्ट्री दुईटा कोश्चन छा मेटल भाट हुन छा नाई चेप्टर मेबी डिफरेंट बट द नम्बर आफ कोश्चन मस्ट बी फिक्स नेक्स्ट मां दियेको छा योजुन पांचोटा कोश्चन छा अर्गेनिक भाट एसमा पैटर्न ले के भन्या थियो य पांचोटा कुणनेई नम्री एक्शन मां जासत ऐ और गेनिक ऊसारले डिचल मां भन्या हुन छा नम्री एक्शन मां हामि संग्या अल्काइल हेलैट को हामी कुरा गर्यो भने टीहाईटोयद दियेको छा थेजिक्ते eigлемर्ठा लिचुऑ ल केशिवक्ण रेमयर्टाइमन का जो टाइजे सन्ध मेहर गड़ वाटरभान रीक्शन हारू दिये ऐको छा insertion नेम रीक्शन जधी बनी छालल कंदेंशेशन कैनिजारू रीक्शन परिं। पिं कंदेंसेशन त्यें आँ बाट यूटा कोस्च्चन हुन्हें था नए five marks को सो ग्रूप बी को लागी फाइब माक्स को पैटर्नी हो छा अब एप्लाइड केमेस्ट्री चाही लोंग मा अहले पुगी सा क्या छाई न भाबू पहला सब हेरी आला तेसपची कुने मन मा लाया कुरा सोधना मजा ले पाईयो लेकना पनी पाईयो नेक्स्ट मा आमीलाई भन्दै छा लोंग कोस्ट्ण अब लोंग कोस्ट्ण काहा काहा वाट हुँँछ रे एउटा लोंग कोस्ट्ण बने आछा आनिक एकलुब्रियाम नभाय थर्मोडाइनामेक्स चो यहां एरा है कुन्नाई दुईटा चेप्टर बाटा लोंग आउँछ अल्डिहाइड की टोन नाइट्रो दियेको छा तेशो भाय एता पटी क्या आरे कार्बोजाइली केशिर एमीन चेप्टर एउटा पनी छोरेको छाईना आँ थोरा ही केचा बने आप्शन चाहीं छा और को कुरा 22 मा कोस्ट्ण एउटा लोंग कोस्ट्ण काहा बाट है एउ माक्स वेटेज दिये खोच एप्लाइड को एनि वी ले जो एप्लाइड पाता अक्याइड माक्स न्युकिलियर केमेस्ट्री पाता टू माक्स पोलीमर पाता टू माक्स अब यो तला माती जे शूखए होश। तरप पैटर्न यही हो, सो इसको अब कुरो के रहे हो, येदी हामी लाई भॉलुमेट्रिक एनलाइसिस चेप्टर गारो लागछा, गारो छा पानो, छाई ना, तरपनी भन्छन, येदी भॉलुमेट्रिक एनलाइसिस चेप्टर गारो लागछा, तेसका नुमेरिकल हामी सॉ गरना अहीले एन्ट बी बाट सक्ट दयनौ, old is gold, सक्ट दयनौ, बन्ना अले exam भनी सक्छव नाई भन्ने तैसको guarantee कले लिन्ञा, आफएले लिना भनी लिने लिना भनी लिनाँ तो आफएले हो और उखल लिने दिने ओर, तो आफएले लिने हो तो यह पारा यह पैटर्न 98511-64688 तो पीए मा फोन गरदा पनी सोद्धाब होयो कुन सर को कती नमबर होड़े उपलब्द गराऊनू होँचा मेबी सबय को उपलब्द नगराऊनू होला आपनो ठाऊ माचा तो टीजर माँ डिपेंड गरचा यो नमबर छा थ्रूआउट केमेस्ट्री हामी परदाई छाओ र क्येही ए स्टुडेंट लाई महीले आसती तिन्टा फाइल पनी पठाआ को थिये जल्ले मलाई मैसेज गर्या थियो अनलाइन हामी इवनिंग मा परदी थियो तो फेजगल को पनी थियो अर्गेनिक को पनी थियो मेटल को पनी थियो तिन्टाई को थियो त्याहां भागा क्वेश्चन हरू अल्मोस तेई थियो ओल्डिज गोल्ड बाटा तु प्रही नहीं थिये तो सब्वई सल्व कर दियाओ गरी सक्या छाओ कुनाई केही एता उता दायवाया हेडनू परेना मजाले प्रिपेयर करेडर बशे भायो प्रिपेयर के रिविजन के तेई प्लस टु का नोट परी राखने हो र एउटा चेप्टर प्लस टु को नोट परी सक्या पछी कम्प्लीट भायो की भायना हामिलाई आयो की आयना कोस्चन डिल गरना सक्छों की सक्देनो तेऊ ट्राई गरने हो बन्नाले परने एनिवी को प्लस टु को नोट जुन सरहर ले दिनू भायाचा लेखाउनू भायाचा सल्भ के गरने 5 तीमी हरू कही लागी हो प्रुपट्डित मेर हो हाम रही हो तरह हो तीमी हरू कही लागी शो त्यों 5 तेश को ता नाम नोले नंबर दिया चु वाट्चाप नंबर पनिये हो लेख दिने मलाई सर पीए मा बन्नू भायाथ यो पीए को ए स्टुडेन्टों भाने रहा मा पठाई दियाल चु तो ठोलुकरा भाया ना अब तेदा तीर ना लागाउं लेखने वाट्चाप मा पीए बाटा मा पठाई दिन चु यो सब भन्दा इम्पोर्डेन्ट कुरा हो किये पर छाओं किन पर छाओं भन्ने कुरा एल्ले देखाई राचा मिलाई यो clear छा question model कुन नामबर question कहा बाटा आओं देछा clear छा everybody तो question हरू जा बाबु N.E.B. मा सोधने question हरू chapter wise question हरू छा N.E.B. मा सोधने question हरू छा तो question हरू राखिये को छा तो मा पठाई दिन चु पीए बाटा छु भने रा लेक दिनू हला एलाई अब मा चेंज गरे next slide मा जाऊ next slide मा आजा कुरा हामी गर देछो अईले volumetric analysis volumetric analysis मा क्ये दिये को छा main applied को ते applied बाटा long question fix नहीं हो सर कि short question रट्टू MCQ आउननी सक्ला शक्दाई ना N.E.B. ले भने अनुसार applied बाटा long question में चारो टाऊंच chemistry in the service of mankind अथवा drugs हरू छन, dyes हरू छन तेहां बाटाऊंला paper and pulp बाटाऊंला, cement बाटाऊंला format fix सवाई यो जुन भने नी S मा हुना सक्छा कहिले 5 max को 10 max मा जाना सक्छा तर लों को 8 max question दिये को छा जुन की अरू पैटर्ण मा applied को 8 max को question दिये को छा अरू पैटर्ण मा लादा खेरी त्यो question बिगरीन चा मिल दैना तेहां बाटा applied को 8 max मा आऊंच यो याद राखनू हला अब applied ना आँछा धेरेले इग्नोर गरने गरे आँछा तेशो भाई हामरो एउटा question छुटना सक्छा रहामी जुन खालका या student चा एउटा question छुटनू भनेको धेरेने छुटनू हो त्योपनी ध्यान दिनू हला आई छुटना मिले ना सब़े पड़नू परेँ अब अब volumetric analysis चेप्टर को कुरा गरों volumetric analysis आणिक एकिलिब्रियाम volumetric analysis शुरू मा किन गर्ना खोजियो थोरे थोरे confusion हुन छा त्योंनू साई chemical kinetics को ता पाई संगा किता table वाला numerical आउला किता percentage बाट आउला chemical kinetics को आईदर table वाला find the order of reaction rate law लेखनूस तेस पाची rate constant लेनूस unit of rate constant लेखनूस concentration change भावबने rate constant के हुला रे अथवा rate constant से मुन छा rate of reaction के हुला chemical kinetics बाट किता table वाला किता percentage बाला 100% fix आउचा नाई थर्ड मा गयों thermodynamics त्यों भन्जानी equation 1, equation 2, equation 3 तिन्टा एउटा को combustion अथवा formation हरू दियेको छा combustion अथवा formation सोच छा तो पनि योड़ा numerical लाउँ छा है thermodynamics साजीलो छा numerical point of view ले electrochemistry को which one is cathode, which one is a note oxidation half, reduction half left side, right side तो भन्या थिये less, lone, above भन्यारा तो electrochemistry को पनि numerical हामी गरे का पनि थियें रा फेरी पनि revise गर दे छाओ गरने वाला छाओ यो तिंटा चेप्टर को numerical अत्ती नहीं सजीलो कुन-कुन electrochemistry, chemical kinetics and thermodynamics अत्ती नहीं सजीलो अब कुरा रहयो कसको volumetric analysis, ionic equilibrium कुस्चन एसमा पनि अब सर अजूर को second class छो second बना लेकिये हो मोसमी आज फर्स्ट क्लास हो नानू यो बन्दा पहिला तपैंको last week मा math को भय शुरू मा तेस पछी physics को math को सर ले लिनू भो physics को chemistry को आज फर्स्ट क्लास हो start physical बाटा गरे हो तेस पछी organic पनी होला अरू पनी chapter हरू तो पाइन ले बने को इज आवले जुन जुन chapter छा त्यों हामी discuss गर छाओं शुरू काहा बाटा volumetric analysis बाटा एसको numerical के एसमा theory definition हरू आउं छा त्यो पनी last मा राखी एको छा तो हेरू छों हामी डिसकास गर छाओं electrochemistry भोली पाटने बननाले पाटने पहला आजा को कुरा गरों आवा भोली को कुरा आब ठीक है छा electrochemistry खासे नुमेर कला ही छाई हना तुध्य ही छाई हना रापणी परऊला सब परचाऊ कुन दिन कुन परचाऊ तेसमा ता नाम न लेव, जुन दिन जे पर छव, त्यो बुजनु परेव, बुजे कही छव, रिभाइज हुनु परेव, तेसमा ही चेप्टर मा भागो कोस्चन हरू सल्व गर्नु परेव अब भॉलुमेट्रिक एनलाइसिस मा, के भने आछा, दुईटा कोस्चन भॉलुमेट्रिक मा, हुन दा टाइप ले तिनोटा टाइप को भने आछा, फर्स्ट मा सिंपल टाइप को आऊँछ, सिंगल कमपाउंड बाला, नॉर्मालिटी, मुलारिटी, एकुभालेंट वेट हर करने,्युकुल भॉलुम do लुकुलेट करने, फर्स्ट भाला, सेकेंड भाला आऊँछ, नुुट्रलाईजेशन टाइप को सॉलूशन, एसिडिक छा,कि बेसिक छा,कि नुुट्रल छा, नattendुुट्राईजेशन टाइप को और फर्ड वालाओं चा यहोटा किताさ है एकुभालेंट वेट किता सब्सक्राइब्सक्त पॉघ्ड को आउला है। अवट हुन छा नन डाइलूटेड र अरको हुन छा डाइलूटेड पहला नन डाइलूटेड भाला थोरे भेर ओ ओ अनेज़ो प्रोसेश परहे कई छाओं त्यस्मा मलाही संका खासे छाई ना आफु लाई कुने संकाछा बने यो थोरे हेर दिने अब हामरो काम के हो हामी तो थ्रू आउट जान चाओ सब बई माँ सो त्यो हेर दै जान चाओ हामी आफ़ाई पनी स्वल्व गराऊ किये लाइक चाओ अथवा मिल्यो मिल्यो very good सो यो प्रोसेस चाओ अब एस्ता क्वेशन दियेको चाओ है योटा दी रहाचा 3 ग्राम ओफ ट्राइवालेंट मेटल क्वेशन तीरा लागे है volumetric analysis को योटा दी रहाचा हामी लाई 3 ग्राम ओफ ट्राइवालेंट मेटल वाज कम्प्लिटली डिजॉल्विन 750 ml 1 नॉर्मल HCl acid the residual solution further required 1000 ml N by 2 NOH calculate के करना भन देचा atomic mass अथवा इक्विवालेंट मास जेपनी धीना सक्छा valency दियेको हुनाले atomic mass formula discuss गरूम नसर सब विर्षे को चा अब तेसको time out formula तीरा अईले न जाओ अईले प्लस 2 तीरा एनी भी तीरा जाओ तो formula को फेरी प्लस 2 सकाओ तेस पसी formula जाती पनी discuss गरूँला दुई जाना बसं ला नाम के परे शुदिप कोई राला सुदिप जी चिया खार बसं ला एता PIA को बेला अथा भेटे को बेला अणि मजा ले डिसकस गरूँला मजा ले डिसकस गरूँला तो तना मना देव objective lie अईले बाइपास गरूँ लास्ट मा गरूँला कोस्चन मा दिएको कुरा केके छा तिन्टा फर्स्ट मा के दिएको छा फर्स्ट मा दिएको छा मेटल सेकेंड मा के दिएको छा एसिड थर्ड मा के दिएको छा बेस अब प्लस टू तिरा प्रोसेस मा गएँ हामी कसारी सॉल्फ गरने सो फर्स्ट मा लेक छोँ हामी एसमा फर्स्ट मा लेक छोँ मेटल आई छोर दिन छो सलूसन तिरा लागे पची N.E.B. को कपी मा तिम्रो हुनु परेए टोटल वालूम अफ एसिड टोटल वालूम अफ एसिड एस तो कोस्चन मा यो डाइलूटेट बाला छा की छाई ना छाई ना सो बुझनु परेए डाइलूटेट बाला हो की नन डाइलूटेट बाला तिसमा पनी आऊ देछाओं टोटल वालूम अफ एसिड बनेको कति रे यो हुन छा B.A. इन्टू एन्टू एन्ए रफैक्टर दियेको छा भने त्योपनी मल्टिप्लाई गर दिन छाऊं सो B.A. कति छा हमिलाई दियेको B.A. दियेको छा 750 ml अब एलाई मल्टिप्लाई नागारदानी भायो किना कि यो 1 नर्माल ए दियेको छा सो 750 इन्टू कति रे 750 इन्टू कति इन्टू 1 भने को यो कति भायो यो भायो 750 ml 1 नर्माल यो B इन्टू N किना हामि गर छाऊं एफ वी वान्टू कन्वर्ट सालूशन सालूशन इन 1 नर्माल दिन वी अब तो मल्टिप्लाई भॉलूम विथ नर्मालिटी 1 नर्मल माद चेंज गरे हूं सो यो आयो अब के इस ताई टोटल वॉलूम अफ बेस टोटल वॉलूम अफ बेस जुन्दी एको हुन छा हामि लाई अब यो भने को पनी के हो B B इन्टू N B फैक्टर छा भने त्यो पनी राखने अईले लाई फैक्टर छाई ना भने फैक्टर जाईले 1 ली इन्छा सो B B कती होरे हामि संगा B B छा 1000 इन्टू कती 1 बाई 2 N बाई 2 रब फैक्टर छाई ना भने फैक्टर कती भन दिन्छा फैक्टर छाई ना भने त्यो फैक्टर 1 ली इन्छा एक्चुल वेट रा प्रुपोजट वेट दुई टैसेम भायो अब थाउजेंड इन्टु हाफ इन्टु वन भायो बननाली यो कती भायो रे यो भायो 500 ml वन नॉर्मल बुजाए तिन्टा कुरा दिये को छा मेटल एसिड एन्ट बेस टोटल वोलूम ओफ एसिड लिने कसरे भी इन्टु एन्टु अन मोलारीटी दिये को छा बने तेलाई चेंज गर देनुस नॉर्मालीटी मा जहिले मोलारीटी कुन्नाई कोस्टन मा राकनु भाया ना लास्ट मा बारू फेरी कैलकुलेट गरने जो शेकेंड पॉइंट टोटल वोलूम ओफ एसिड लियाँ टोटल वोलूम ओफ बेस लियाँ अब केनी अब एलाई सबस्ट्राक्ट करने प्लस टु मा एस पछी दो वोलूम ओफ एसिड लेफ्ट किना की एसिड छा 750 रा बेस छा 500 तो 500 ml 1 नॉर्माल बेस ले ता 500 लाई मा त्रह नूटलाईज गर छा तेसो भाय भॉलूम ओफ एसिड के ही बाकी हुन छा तो दो भॉलूम ओफ एसिड लेफ्ट तो नूटलाईज दो मेटल मेटल लाई नूटलाईज गरना लाई कती यूज भायो 750 माइनस 500 कती आयो रे 250 ml कती नॉर्माल 1 नॉर्माल यो पनी 1 यो यो लिनू परेयो बन्ना ले यो एसिड ले अब अक्कर लाई नूटलाईज गर छा मेटल लाई 500 बेस ले 500 एसिड लाई नूटलाईज गरेयो बाकी रहे को एसिड कती 250 ml 1 नॉर्माल भॉलूम ओफ बेस बन्ना ले यो फैक्टर दिये को छा बने लेखने आयो कुस्चन मा बुजाओना लाई मात्रे भने फैक्टर येदी हामी संगा फैक्टर छाई ना भने तो लेखनू भाय ना अब बेस को कती भॉलूम दिये को छा कुस्चन मा हामी संगा बेस को भॉलूम दिये को छा 1000 ml n by 2 n by 2 भना ले 1 by 2 नॉर्मल हाफ नॉर्मल सेमी नॉर्मल सो यो 1000 500 ml उनॉर्मल आये? अभा क्ये को रणे? प Immediate acid लाई 1N ऐ एका नॉर्मल sanct गरने? अभा SUBSTRACT कर तीने बाग की रह को acid कला लाई neutralize गर छा, यो acid यो योवी दियुंतलाइज गर छा मेटललाई, सो वेट आफ मेटल कती दियेको छारे कोस्चन मां 3 ग्राम यो अब यो जुन यो एसिड ले मेटल लाइन उटलाइज गर छा भनने भॉलूम आफ एसिड को पनी तो यह हुन छा सो भॉलूम आफ एसिड पनी कती भायो रे? भॉलूम आफ एसिड पनी भायो 200 सोरी एसिड को भॉलूम भने को कसको भॉलूम भायो? मेटल को किना? किना कि एसिड ले मेटल लाइन उटलाइज गर दे छा सो volume of acid भन्यकों हामी volume कलाई लिदियाँ, metal लाई, तेशो भै volume of metal कती छारे हामी संगा बाकी, बाकी छा 250 ml, normality of metal कती छारे, 1n, 1n, तेशो भै equivalent weight कती हुन छत्यों हामी calculate कर छाओ, सो equivalent weight equal to what, तेशो भै योटा formula हामी discuss कर रहा थियाँ, single compound भनाले यो सबब़ डाटा ता metal मा convert कर दियो हामी, सो single compound छा बने from normality we have, यहां लेक्छो हामी from normality, from normality we have, के उन्छा रे, n इक्वल टो उन्छा ता पाइं सांगा, w into 1000 by e into b, अब भन्नो, चाहिए को के हो, e, सो एस मां सबब़ भैलू राख्याँ, सबब़ भैलू राख्याँ भन्ने के होंचा, n कती छा, 1, w कती छा, 3, into 1000, equivalent weight calculate करने होरे, volume कती छा, 250, सो यो कती आउंछा रे, equivalent weight कती आउंछा, 12, अब equivalent weight e equal to 12 आउंछा बन्ने, valency 3 दिएको छा, equivalent weight 12, valency given is 3, so, what is the atomic weight guys, atomic weight equal to कती, atomic weight equal to equivalent weight, into valency, so, 12 into 3, equal to कती रे, 36, am, u, so, यो question भाय, answer, एक्जाम मां, number of gram equivalent of metal plus base equal to gram equivalent of acid गरना मिल्छा, NB मां, सर, मिल दैना भावो, अनुभाब जी, मिल दैना, तो, यदी लेखे हो बन्ने, max घटाई दिन्छा, आंसर ता मिल्छा नै, तो, objective मां जुन हामी कर्या थियां, अध्रा, क्लास मां, कोई सर ले पड़ावनू भाद छा, तो, NB मां ता पाईले, question solve गरनू भावो, बन्ने, आउदाई ना, volume of metal अलिक बुजिये न, सर, एसरी बुजदे नोस, प्रजोल, एसरी बुजदे उबाबू, योजून acid बाकी छा, हामी संगा, एले कलाई नूटलाईज गर दे छा, नी, बाकी रहा को, एसरी ले कलाई नूटलाईज गर दे छा, यो हो के, volume of acid left to neutralize the metal, येदी, acid ले base lie, अथवा, metal lie, नूटलाईज गर दे छा, acid ले metal lie नूटलाईज गर दे छा, बने, acid को volume र नॉर्मालिटी भने को, कसको volume नॉर्मालिटी हुन्छानी बाबुनानू, metal को, अब नम्मर अफ ग्राम इकुवैलेंट बाटत ते ही हो, है, number of gram इकुवैलेंट, metal को पनी लिनूस, equivalent weight calculate करनू परे हो, इसको पनी number of gram इकुवैलेंट, B into N by 1000 लिनूस, एसको पनी number of gram इकुवैलेंट, B into N by 1000 लिनूस, सो कुरा हुई हो, तर प्रोसेस प्लस टु माई, अब कल्ले कसरी गरायो, कल्ले कसरी गराऊनू भो, प्रोसेस यो दियेको छ, acid हामी संगा one normal हुनू परे हो, बुजा आई फेरी पनी, यो ट्राइ गरने, फेरी पनी भन्दै छू, हामरो यो कोस्चन को सलूसन के नी, डाइलूटेट बाला की नन डाइलूटेट बाला, अब टोटल भोलूम इन्टू, इक्वाल टू भी इन्टू N कसरी भोयो, तो क्ये हुन्छानी बाबु, बद्नेकुरामा, यो टाइल सलूसन हा, हामि चांग 1ml, 1normal है, 1ml, 1normal चा, एला हामी ले बनाओनुछ तेन ml रहें, कद्थीले मल्टीपलाई गरने होला, कद्थीले 1ml नाइ 10ml बनाओनुछ तेन ml, अब भॉलूम 10 टाइम्स ले बरे हो भने नर्मालिटी 10 टाइम्स ले घड़ छा सो यो हुँँछा N by 10 अब लाइ 20 अथ बाद 50 ले मल्टिप्लाई गरो 100 ले मल्टिप्लाई गरो 100 ले multiply गरे भन्ने, volume 100 टाइम्स ले बढ़ाया भन्ने यो हुँँछ 100 ml, पेशो भायर normality हुँँछ n by 100 यो भन्ने को क्ये भन्ना खोजियो, अब यो जुन different normality को solution छा, n by 10, n by 100 एलाई 1 normal माँ change गरना लाई हामिले क्ये गरनू पर छा, यो दूइटाई लाई multiply गर दिनू पर छा अब हेर नोस, यो दूइटाई multiply गरनू भन्ने को 10 यहां आउंचा, तल डिवाइड हुँणा लाई, यहां तल आयो डिवाइड हुँणा लाई, भन्ने 10 by 10 भन्ने को 1 ml रे, यो बाकी रह, यो 1 normal यो भन्ने को कती ml कती normal होरे, 1 ml 1 normal, भन्ना के खोजियो नी, when we multiply volume of any solution with normality, then solution always become 1 normal सो भन्ने के थी हैं, एसिड जुन दिएको हुँचा हामी लाई, ते लाई 1 normal माँ चेंज गरने, यो याद राखा, एउटा दिएको चा metal, और को दिएको चा acid, और को दिएको चा base, तिन्टा कुरा दिएको चा सो एसिड लाई 1 normal माँ चेंज गरने, how to change acid in 1 normal, by multiplying volume with normality, 1 normal, base लाई पनी 1 normal माँ चेंज गरने, 1 normal माँ बेस लाई चेंज गरना लाई के गरने, bb into nb, यदि factor छा भने तो पनी राखने, molarity लिना मिल दाए न, सो यो पनी 1 normal माँ चेंज गरें, अब दुईटा को नर्मालिटी सेम भायो भने, जून लेस भाला हुन छा तेले तेती नही अरकोलाई नुटलाईज गर छा, सो 500 ml 1 normal बेस भने कती acid लाई नुटलाईज गर छा, 500 ml 1 normal, तेसो भाये बाकी कती रायो, 250 ml 1 normal, सो acid लाई 1 normal माँ चेंज गरा, base लाई 1 normal माँ चेंज गरा, रअ सबस्ट्रेक्ट कर acid बाता base, body बाता कम, subtract गर देऊ, you acid one normal, base one normal, then you need to subtract for any B point of view to get 4 out of 4 marks, subtract गरा, रबा की रह को जुन volume हुन छा, क्यो volume ले कल लाई, neutralize गर देचा, metal लाई, so since acid neutralized metal, volume and normality of acid is equal to volume and normality of metal, ते भार, weight of metal, volume of metal, normality of metal, यो ता acid बाता लियेको हो नी हामी, कि नकी acid ले कल लाई, neutralize गर देचा, metal लाई, so यो भायो, यहां बाता हामरो equivalent weight आयो, येदी सोधे को छा बन्ने, हाई न, atomic weight सोधे को छा रवा बैलेंस इदी एको छा बन्ने, यहां बाता आऊं येदी acidity, basicity दियेको छा बन्ने, molecular weight आऊं छा, यो question non-diluted को लागी, अब, atomic weight AMU मा लेखिन छा, है बाई, सुबी भू, नानू हला, atomic weight AMU लेखिन छा, जस्तो महिले सुने आच्छो, तप अरले पानी सुननने बाद छा, तेसमा सांके भाना, यो question के बाला नी, non-diluted, dilution गरे को छा रा, छाई ना, अब, next question मा हामी जा देछो, diluted, तरह एलाई, one step माँ solve गरनू परे भन्ने, के गरने, metal are basic, and base दिये कई छा, सो एलाई हामी के गर छूरे, one step माँ solve गरनू परे भन्ने, one step माँ solve गरनू परे अबजेक्टिमा ये दी, ये ही question सोद्धिये को छा बन्ने तपाई ले, solve गर दाखेरी, के लिने रे, S मा लिने, metal को W by E, plus base को B, B, N, B upon thousand, रा, acid को B, A, N, A by thousand, S मा सब्बई भैलू राख देनों, equivalent weight हामरो आऊं छा, र, equivalent weight आयो भन्ने के पनी आयो, atomic weight, किना, metal र, base, same nature को हों छा, र, तो दूइटा मिले र, कलाई, नूटलाईज गर छा, acid like, यो भायो gram equivalent वाला प्रोसेस, यहाँ पनी यो multiply गरनू भन्ने को कुरात्ते ही हो, सो, atomic weight gram मा लेखने की, amu मा लेखने सुभी भू, नानू, सो यो सक्यो, एसमा कुने confusion, एसता सुप्रे question छान, initial number of gram equivalent weight of acid, minus number of gram equivalent weight of metal, equal to final number of gram equivalent weight of condition लगायार गर्दा हुदाई न, होंछ, त्यो बनी होंछ, कुरा सब यह उटे हो, gram equivalent को, तर N.E.B. को प्रोसेस हुदा खेरी, acid लाई one normal मा चेंज गरनोस, base लाई one normal मा चेंज गरनोस, subtract गरनोस, रत्यो जुन बाकी हुँँछ, त्यो के मा convert गर दिनोस, metal मा, N.E.B. को प्रोसेस को लागी, अब मोलालिटी निकालने कंसेप्ट पनी भनोला बाभू, त्यो पनी टाइम आउँछ, पालो आउँछ, वन बाई वन जाउँ, तर पाइलाई आउँछ, धेरेर आमरो, best of luck, all the best, आउँदैना, सुन्नुस, है, एसमा तनाबलीने कुरा, न गरा, किना कि एउटा, वे न चाहा हामरो, ते वे ले, यो भाई एउटा, नन डाइलूटेट बाला, वन नॉर्मल एसीड, वन नॉर्मल बेस, सबस्ट्राक्ट गरा, अनी, एकुभालेंट वेट काल्कुलेट गरा, अब, इसको next मा जाउँ हामी, 9.2 यो कुच्चन के हो, थीं राअगा, यहाँ पनी एउटा के दिये कुच छा नी, मेटल, एउटा के दिये कुच रहा हामीलाइइग, एउटा दिये कुच मेटल, this much gram of metal, पिस पची दियो एसीड, नॉर्मालीटी दिये कुच फैक्टर पनी छा, multiply गारने हो solution diluted to 100 cc diluted पनी दियो so एउटा metal दिये कई छा और को को दिये को छा रे acid रट्यसपची के दिये को छा diluted रफेरी के दिये को छा फेरी दिये को छा 10 cc 1 normal base so base अगी थियो metal, acid and base diluted थिये न अब सब्भंदा important question नलाई मानीं छा N.E.B. को exam point of view ले 4 max 99% धेर है चांस था एसता question सोदने थुप्रे question N.E.B. मान ता पाइलाई दिये को छा अब त्यो साजन थाबाजी योजुन comment लेखा चा भावू एसमा full max ता दिदे न यो salt भायो, salt objective solve गरना लाई एता पठी अब जाओ यो बुझा आए यो शिकनू परे हो तही भावरत यो class राखे को हो कि आमी ले किये गरे हो, कसो गरे हो कसो गरनू परने हो, बुझदीनू परने अब आयो कुरा एसको second question diluted बाला की non-diluted अब तो लास्ट यर गरे को question पनी गरूला डानू लेकनू होला तो पैयारो के थी यो गरूला objective बाला pattern मा formula W by B into N by 1000 बाला गरे हो भने full marks आई आउ दाई ना यो number 2 मा जाओ के के दिये को छा metal, acid, diluted, base अगी को थी यो non-diluted बाला मा metal, acid, base process सेम छा, थोरे मात्रे फरक छा so L I solve गरना लाई पनी के गरने हामी first मा के गरने total volume of acid total volume of acid कती उन छानी B A into N A कती B A कती छा आमी संग 120 अनी factor छा बने त्यो पनी आयो नी यहां factor बाला 120 into 0.2 into 1.07 सो यो बन्नुस्ता कती आयो रे कल्ले बन्नुँँँचा बाबनानु अरू कती आयो छा यो 25.68 बन्नुभो समी प्रेग मी बाबुले 25.68 solve गरते जाओ है संगाई यो आमी लाई चाहिए ना तिम्हों लाई चाहिए हो 25.68 यो बायो ML कती नॉर्मल 1 नॉर्मल किना नी किना कि B into N गर्नु भने कई volume into normality लिनु भने कई solution लाई 1 नॉर्मल मा चेंज गर्नु होरे अब के नी अब बेस 1 नॉर्मल बेस 1 नॉर्मल मा जाओ So, total volume of base कती, total volume of base कती रे, total volume of base VB into NB, factor छारा, छाहिना So, total volume of base VB into NB equal to 10CC 0.1, बना आले 10 into 0.1 गर दियो 10 into 0.1 गर दियो बने, यो कती आउंचरे? यो आउंचर 10 into 0.1 बने को यो 1CC 1 normal 10 छारा, हे रोला, जत्ती होस, 1CC 1 normal, सो यो 25 आयो, यो पनी कती माँ चेंज गरे हो? 1 माँ, अब डाइलूटेट बनी बने को छा, सो सब बंदा इंपोर्टेंट कुरा, for dilution for dilution, रो objective माँ कसरी जाने, तेस माँ पनी आउंला, जुन अल्डेटी तपा योरी करी सकनू भाज़ा for dilution को लागी के, अब हेर नुस्ता, dilution को लागी कती आउंचरे लियो रे? 20 cc, 20 cc लाई, यो बेस चाहिए यो बनना ले, यो बेस चाहिए, यो नर्मल बाला so for dilution, 20 cc of diluted acid, diluted acid equal to, how much? बेस गाई, 1 cc, 1 नर्मल 1 cc, 1 नर्मल, so 1 cc को लागी कती चाहिए यो रे? 1 cc को लागी 1 upon 20 cc, 1 नर्मल, रह कती cc चाहिए यो रे, 100 cc diluted acid, यो कती हुन चाहिए, 1 upon 20 into 100 कती हुने भायरे यो, 5 cc, कती नर्मल, 1 नर्मल, 100 by 20 चाहिए, यो बनने को 5 cc, 1 नर्मल अब के, अब कुरा, same, यो मात्र येवटा additional हो, येदी diluted दिये को छब, ने, एसरी solve गरनू परेओ अब के, अब, volume of acid left, now, volume of acid left to neutralize, same language चाहिए, volume of acid left to neutralize metal, कती हुन चारे, body minus calm, body चाहिए, यो रकम चाहिए, यो ता diluted को लागी यो चाहिए नि बेश, total बेश so, acid छाहा हामी संगा, 25.68 cc minus 5, equal to कती रे, 20.68 cc 1 normal अब, यो जुन, acid बाकी रहयो, यो कलाई, neutralize गर दाई छा, metal lie यो acid ले, metal lie, neutralize गर दाई छा, so, so, अब, हैमी के गर छो, weight of metal तपाई संगा कती छारे 0.4136, question मा दिये कोछा माथी ग्राम, volume of metal कती हुने भायो अब, acid को volume भने काई metal को हो, neutralize गरने so, यो भायो, 20.68, normality of metal कती लिनु परने हो, 1N, कि नकी acid रा metal, neutralize हुन्छा ये कर कालाई, so, 1N, र equivalent weight कती आउंछा metal को, तो चाहिए so, equivalent weight equal to उन्छा W into 1000, by V into N, N को exchange गर दियो N लाई, so, यहां आमी solve गर यो भने W 0.4136 into 1000, volume कती छारे दियेको, volume दियेको छा, आमी लाई 20.68, normality कती छा, 1, so, इसको answer एक जानाली लेखनु भाया थियो, अगी कती रे, 20, 20, equivalent weight 20 आयो, calculate equivalent weight of metal लेखने आचा, अब मानाउ, metal divalent छारे, atomic weight 40 आउंचा, metal trivalent छारे, 60 आउंचा, अब CC ML भने को यह उटे हो आई, पाड़नार, सज्जन जी, CC रा ML भने को यह उटे हो आवो, क्यूबिक सेंटिमीटर भने को मिली लीटर हो, तेस्तो सुने आ थिये, तेवे आरा CC ML मा फरक पर देना, एती base 20 भाव को भाव को भाव को भाव कहां भाव को भाव को भाव को भाव को थोरे चेंज आउंधियो क्या ही calculation मा, नमबर तो जती पनी होना सक्छा, अब कुरा दुइटा आयो है, एउटा diluted वाला हुन्छा, और को non-diluted वाला हुन्छा, डायलूटेट वाला कोस्चन छा भन्ने, यो एस्टेप हामिलाई चाहिन्छा नाई, किना कि योजुन बेश हामिली रहा छाओ, यो कत्ती को लागी होरे 20 को लागी, 20 को लागी, तरह बेश टोटल चाहिन्छा कती को लागी नी, 100 को लागी, सो 20 को लागी एती बेश भने को, 1 से सी 1 नॉर्मल, 20 को लागी, 100 को लागी कती, 5 टाइम्स बढ़ी, अब एलाए अबजेक्टिब माँ, 1 नमबर माँ, 1 माक्स को लागी हामि कसरी सल्व गर छो, 1 माक्स को लागी, S मा क्ये गर दीने हामि भनने, एउटा छा मेटल, और को छा अचिड, और को छा बेश, सो मेटल प्लस बेश इक्वल टू अचिड हामि गरे कही छाओ, तेशोब है W by E plus BB, BBNB by कती रे, BBNB by 1000, इन्टू कती कर दीनुसनी, टाइम्स डाइलूटेट, इन्टू टाइम्स डाइलूटेट, कती टाइम्स डाइलूटेट करे को छा बावू, लियेको छा 50 ml, किरे 20 ml, रडाइलूटेट छा 5 ताइम्स, यहा बेसलाइब 5 ताइम्स बाड़ी चाहिन चा बनेरा लेख चाओ, इक्वल टू हुन छा BANA by 1000, एलाई स्टेप मां स्टेप मां स्टेप मां स्टेप मां स्टेप मां स्टेप गर्नू परेव भन्ने, अब अगी को question फिरी एक चोटी हे रहों अगी को question मा यो मात्री थिये न acid रबेस लाई subtract direct यहां आयका थियों एस मा diluted छा भन्ना ले यो दूइटा question किता non-diluted बाला सोदला first number किता diluted बाला सोदला यो number अब एसको पनी ली राखा सेव कराय लाई यो भायो रहे यो भन्दा आगारी को भायो यो दूइटा लाई हेरे रहा old is gold मा जुन question हरू दिये को छा तेलाई हामी solve गटनू पर्यों आय डाइलूटेट बाला छा भन्ने कती times diluted तो acid लाई न भायरा base लाई multiply गटने हो acid लाई न भायरा आय डाइलूटेट छाई न भन्ने यो कुरा हामी लाई यो कुरा हामी लाई परे न डाइलूटेट छाई न भन्ने नमबर वन को तुप्रई question दी एको छा old is gold मा हामी संग छा नाई संग कई भाया ना त्यो solve गर्णू पर्यों कुनाई question solve गर्दा खेरी सर question हामी लाई तो MCQ टाइप ले मात्र सिखाऊनू भाचर इंटर्नल एक्जाम मा त्यशरी गर्दा नी अब एस तो छा N.E.B. मा तिमिले इंटर्नल एक्जाम को N.E.B. मा कुन माक्ष को question गर्यों रा कसरी गर्यों रा कती माक्ष दियो था अपनी पाउंदेनू तो कुरापनी याद राखनू आई सिदल जी बुझनूस एती base 20cc भाखो भाय क्ये हुन थे हो? base 26 यहाँ यहाँ यो base 20 नहीं भाखो भाय एती बाटे डाइरेक्ट सब्स्ट्राक्ट गर्थे हो फेरी one number question हेरू एक चोटी किता question diluted होला किता question non diluted होला so question diluted मां के भन्दई चाहा मिलाए? question यहाँ यहाँ डाइलूटेट चाहरा? चाहिना so diluted को एस्टेप करेनो next number 2 मां diluted थियो so diluted पनी करेो diluted चाहिना बनने acid 1 normal base 1 normal तेस पछी सब्स्ट्राक्ट गरने रा metal लीने यहाँ डाइलूटेट चाह बने सब्स्ट्राक्ट गरनू भन्दा पहिला dilution को solve गरनू परेो कती टाइम्स डाइलूटेट चाह यो बेस कती को लागी हो यो बेस कती को लागी हो यो बेस जुन चाह यो कती सिसी को लागी हो हाम्रों काम ही हो त्यों कन्फ्यूजन थोरे थोरे हाटाउने है ट्राइगर नू परेओ सो नेक्स्ट कोस्टन यह उटा आजाई छा नंबर टू पाछी नंबर थ्री माँ जाओ फेरी पनी भने एसीड वन नॉर्मल बेस वन नॉर्मल तेस पची डाइलूटेट छा की छाई ना अनी सबस्ट्राक्शन अनी एकुभालेंट वेट चारोटा यह स्टेप छा नेक्स्ट कोस्टन माँ जाओ यहां आत्मुस्ता यह लेके बन दाई छारें 0.28 ग्राम अफ मेटल अक्साइड एउटा दियो मेटल अथवा मेटल अक्साइड एउटा भायो 50 सीसी एसीड एसीड भायो मेटल एसीड अब आ क्ये बन दाई छा डाइलूटेट छा तेस पची केरे 10 सीसी डाइलूटेड लि अरको भायो एसीड रा अरको भायो बेस डाइलूटेड भाला की नन डाइलूटेड भाला यो कसतो हो डाइलूटेड की नन डाइलूटेड भाला यो कसतो हो डाइलूटेड की नन डाइलूटेड दाइलूटेड सो कसरी सॉल्व गरने ला थोरे ट्राइगर होए कसरी सॉल् चाहो, sodium carbonate for complete neutralization, अब यो पनी base नहीं हो sodium carbonate, चाहो अब को कुरा के आयो, पहिला के गरने रे, acid लाई one normal, तेस पची base लाई पनी one normal, तेस पची के नी, diluted बाला कती times हो, भन्ना ले योजुन base हामी ली दाई चाहो, त्यो कती times लीने हो यहा, 100 बाटा 10 लीने हो, भन्ना ले यहा 10 बने को 10 times, हाई ना रा, तो पहिला acid लाई one normal मा चेंज गरो, लेखनु परने language, total volume of acid, लेखा आई मा संसांगाई, सुना, बुजा, total volume of acid, कती, 50 into bana, bana बने को 50 into 0.5, कती रे यो, 55 जा, 250, पॉइंट सा, सु 25, ml, कती normal, one normal, यो acid one normal मा चेंज भायो, अब के, total volume of base, total volume of base बने को के नी, b, b, n, b, यो के हुन छा, base चा कती, 15 cc, n by 10, सो यो भायो, 15 into 1 by 10, कती रे, 1.5 cc, one normal, cc, ml भने को वी हो, यो भायो, 1.5 cc, one normal, अब भनाता, base एती नहीं चाहिए हो, की body चाहिए हो, how many times diluted कम हमीली रहा चा, 10 times, सो यो यो कती ले multiply गरने हो, 10 ले, तर प्रोसेस मा के भने आचा, की नहीं की प्रोसेस को कुरा गर दाई चाह, सो प्रोसेस मा के भने आचा रे, प्रोसेस मा भने आचा, 10 cc diluted acid, for dilution को लागी है, 10 cc diluted acid बरावर कती रे, बरावर, 1.5 cc, कती normal, 1 normal, 1 cc को लागी कती diluted, 1.5 divided by 10, कती को लागी चाहिए हो, 100, 100 को लागी भनाले, 1.5 upon 10 into 100, cc कती normal, 1 normal, सो यो कती हुना हो चा, यो हुना हो चा, 15 cc, 1 normal, base, यो base भायो, अब सब्स्ट्रेक्ट कर दिनूस, अब बोलूम अफ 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 असीड लेफ्ट टु नूटलाइज मेटल, लाग्विज तेह हो, सो बोलूम अफ अफ असीड लेफ्ट, लेफ्ट टु नूटलाइज मेटल, बॉलूम अफ एसिद नेफ्ट नूटलाइज मेटल कती 625 चाहियो कती बेस मात रहे 15 सो कती बाकी रहे 10 CC 1 normal सो योजुन एसिद बाकी रहे यो कसको लागी मेटल को लागी तेसो भाय वेट अफ मेटल कती छा मेटल अकसाइड या मेटल अकसाइड है नूटलाइज मेटल अकसाइड वेट अफ मेटल अकसाइड कती छा यामी संगा 0.28 बॉलूम कती छा मेटल अकसाइड को लिनू पर ने किना की एसिद ले मेटल अकसाइड ले नूटलाइज गर छा कती रहे 10 CC ML normality कती छा metal oxide को रे जती acid को तेती 1N equivalent weight आउंचा की आउदेना metal oxide को आउंचा कती आउंचारे equivalent weight W into 1000 by N into V N लाइ हामी shift कर दियो N into V N कती छार W कती छारे 0.28 into 1000 N कती छार 10 into 1 into 10 आथवा 10 into 1 जे गरो sequence में जाउं sequence में जादा खेरी या कती रे 1 into कती 10 सो यो भाई 1 into 10 अब कती यो अब यो आउंचा यो 10 एउटा 0 कैंसिल भाई L I 100 ले multiply कर यो भनाले 28 equivalent weight equivalent weight 28 आवनने the formula of metal carbonate is metal carbonate को formula के होला metal carbonate को formula के होला रे सो यो ता माथ ही metal oxide दिएको छा अब मेटल oxide दिएको छा अबने कुन metal oxide होला अब हे रहाए equivalent weight of metal oxide आया नियो इकुवालेंट weight of metal प्लस equivalent weight of oxide equal to हुन्छ equivalent weight metal oxide को दो इटालाई ब्रेक गर दिए तेसो भाई यहां कती आवने भायो तेसो भाई equivalent weight of metal calculate करनू परने so equivalent weight of metal equal to कती रह metal oxide छा 28 रा oxygen को हुन्छ 16 by 2 formula weight by 2 है radical को charge को so 16 by 2 भने को 8 तेसो भाई equivalent weight metal को कती आयो 20 कुन metal होला calcium so what is the formula of metal carbonate तेसो भाई CACO3 calculate the atomic weight of metal कती होला रह equivalent weight 20 छा बने calcium को atomic weight 40 so atomic weight 40 हुन्छा यह equivalent weight atomic weight हरू calculate करना दिए को हुना सक्छा major problem हो आमरो diluted बला की non-diluted बला तो पल्टाउनोस रह एसरी solve गर नोस diluted non-diluted बला Li फेरी confusion हुन छा बने है यो फेरी diluted बला कुने step confusion छा बने acid लाई 1-normal मा चेंज गरना सकीन छा base लाई 1-normal मा चेंज गरना सकीन छा रब base कती times चाहियो acid को 100 को 10 मात्रे लिएं बने कती times चाहियो रहे 10 times so base जत्ती आउं छा तेसको 10 times कर देनूस बनना ले यो चाहियो 10 times यहां बाटा subtract करनू परे हो out question जसते हो द्यान देनू परे हो 28-8 कहां बाटा आको रे 28 बने को metal oxide को equivalent weight हो metal oxide बाट oxygen घटाई दूनूस बने metal बागे होंचा so यो oxygen oxide को घटाई हो यो जुन छानी equivalent weight कस कस को oxide को कती होंचरे 16 by 2 hydroxide को कती होंचरे 16 plus 1 17 by 2 carbonate को कती होंचरे अहिले तता पाई सांगा oxide छा जे शुकाई देवस 12 plus 48 divided by charge 2 sulfate को equivalent weight कती होंचरे 32 plus 16 into 4 64 divided by 2 यो radical को equivalent weight हो बुजाव सुदेब जे नेत्र जे hydroxide को equivalent weight बने को OH-17 by 1 बने को 17 अंचरे बाबो सकीन छा येशता question अरू S R ही solve गरना hydroxide को equivalent weight 2 कर ले भनन दियो जे पायो त्यो hydroxide भने को OH- 2 छा कहाँ 2 दिये को छा कर ले दिये को छा hydroxide को equivalent weight यो देखे न की क्या हो 70 by 2 के टोले 17 by 2 sorry 1 17 by 1 है sorry यो 1 उन्चर समीप जी सक्यो यो next तीरा move गरो so यो तिन्टा question आउन नहीं परे हो S R E नहीं solve गरने S R E भायना भने L I का सरी solve गरने L I solve गरने W by E plus V B N B by 1000 into 10 equal to V A N A by 1000 हुन छायो अब ये सरी प्रोसेस मां सक दाई सकीयाना भनाले 4 माक्स आउदाई आयाना तेसो भाया 2 माक्स तलियू कमती मां 3 माक्स तलियू कती देला तो डिपेंड गर छा तो टीचर माथी हाई फूल माक्स तो दिदाई ना 2 माक्स दिन छा कमती मा 2 माक्स तो दिये के हुन छा 3 पनी दिना सक्छा अब फोरे पनी दिना सक्छा कोई कोई ले non-dilute बाला मा खासाई के इजाई ना भाबू one normal acid, one normal base रट टाइम्स टाइम्स यहां गरने 10 डाइलूटेड बाला मा non-diluted बाला मा टाइम्स गरनू परेना direct यहां यहालने subtract गरने अणी यो calculate गरने एनी भी मा एसरी नहीं हुनच एसरी नहीं हुनच salt गरनू परे तो दिये के हुन छा हिंट मा हिंट मा दिये को हुनच acid lie one normal, base lie one normal अनी diluted अनी salt यो next मा जाऊँए यो धेरे टाइम लाग one नमर को diluted चाहिना है फेरी acid one normal, base one normal, no dilution subtract गरने अनी direct equivalent वे टाइहाल छा atomic को टाइहाल छा हुनचा बाबनानु अरू बंदे नुस्ता next मा मूँव करूँ ते सुभाई अब next मा नमबर 2, 3, 5, 4 अब यहां के दियो सोदे को कुश्चन हो 0.7 ग्राम के दिये को छारे sodium carbonate XH2O is dissolved in 100 ml solution 20 ml of which requires 19.8 ml 0.1 normal for complete neutralization calculate the water of crystallization इसको लागी पहिला equivalent weight चाहिए हो अनि molecular weight कसको equivalent weight चाहिए हो जसको molecular weight calculate गरे रभ फर्मूला लीने हो formula fix गरना लाए molecular weight so इसको question यह solve गरना लाए क्ये गरने हो इसको question solve गरना लाए हे रदा weight दिये को छागी चाहिए ना sodium carbonate को given weight of Na2CO3.xH2O कती चाहरे 0.7 gram अनि volume कती चाहरे volume कसको Na2CO3.xH2O कती volume चाह 100 ml normality S को छाई ना नभा equivalent weight आई हाल थे हो यदि या normality भाय को भाय normality equivalent weight आई हाल थे हो so normality first मा हामिले लिनू परे हो first मा normality लिनू परे हो अनि मात्रह क्या हों छारे equivalent weight कसको Na2CO3.xH2O को equivalent weight normality कसरी लिने याँ रता 20 ml हुच 20 ml भनाले को volume of compound दिये को छा Na2CO3.xH2O कती छा 20 ml normality S को calculate करने हो हामि volume अरको को कती दिये को छा HCl को volume of HCl दिये को छा 19.8 ml normality HCl को कती दिये को छा 0.1 N सो बन्नूस्ता यो equation बाट normality आऊ छा किया हों दै न सो from normality equation we have process मा जाद आखेरी from normality equation we have normality equation we have N equal to के रे N1 N2 भन्दिव एलाई 1 यो भायो 2 तेसो भायो N1 V1 equal to कती हों छा रे N2 V2 चाहिए को छा आमी लाई N1 सो N1 equal to हों छा ता पाई संगा 19.8 into 0.1 divided by कती 20 कती आयो यो 0.099 0.099 N आयो सो यहां कती राखाँ 0.099 N यो यहां राखे बन्ने यो आउंचा की आउंदेना भन्नुस्ता यो कसर याउंचा रे W equal to केरे equivalent weight E equal to के हों छा W into 1000 by के हों छा रे N into V सो W जाता पाई संगा 0.7 into 1000 normality कती छा रे 0.099 र भालूम कती छा 100 सो भन्नुस्ता कती आउंचा रे Around 70 Around 70 70.07 अब बनाए S को equivalent weight 70.07 आउंचा बन्ने molecular weight कती हुन छा equivalent weight 07 आउंचा बन्ने molecular weight कती sodium carbonate छा बनाले into 2 into 2 sodium को plus 2 अथवा carbonate को minus 2 सो equivalent weight यो भाग हुना ले molecular weight कती भाय रे molecular weight भायो कती 140.14 अब यो molecular weight भायो बन्ने S पची के गर छो आमी S पची गर छो Na2CO3.xH2O बराबर 140.14 अब के sodium carbonate को कती छा रे sodium carbonate को छा 106 है अनी into XH2O इक्वाल टू 140.14 अब के हुन्छ X इक्वाल टू हुन्छ water को तब plus Li गर दिऊ X water को ठाओ मा 18 लेख दिऊ So X इक्वाल टू 140.14 minus 106 divided by कती 18 कती आउं छा रे X को भालू So यो भायो 34 34 18 बन्ना ले around near about कती आउं छा रे 2 2 So या कती लेखनू परचा water of crystallization 2 2 mole of water of crystallization 2 mole अब कुरो आयो बुजिये नरे So यह राए formula fix गर ना लाई water को भालू पता लगावना लाई molecular weight चाहियो molecular weight को लागी equivalent weight चाहियो equivalent weight को लागी हामी लाई केके चाहिन छा त्यो compound को the compound whose equivalent weight is to be determined then we need weight, volume and normality normality ना दिये को हुना ले normality यो ये step बाटा हामी लियाऊ यो ये step बाटा हामी normality लियाऊ for complete neutralization So volume दोईटे को same भागा को भागा normality पनी के आऊं थेओ same थोरे ले फराक छा ते बेर थोरे फराक भाई दियो बनना ले यहाँ बाटा हामी के लियाऊनी normality normality आयो भने first मा एलाई solve गरधेन for normality of sodium carbonate dot xs2o for normality of sodium carbonate अब यहाँ राखने गिवेन मा यो equivalent weight आऊंचा equivalent weight आयो भने इसको charge कती छारे salt भाग हुना ले to molecular weight आऊंचा sodium carbonate xs2o equal to 140.14 molecular weight बनना ले यो 106 यो 106 plus यो x 18 बनना ले x को भाईलू यहाँ बाटा आऊंचा यह राई शरी 2 सकीन चा बाब नानु अरू सकीन चा next मा जाऊं next मा भने आचा solution of concasal contains 35% HCl by mass what is the molarity of this solution if the density अब यह राई percentage दिए को छा रा density दिए को छा percentage रा density दिए को छा बनने a solution of HCl contents by mass what is the molarity so molarity हो सत्वा normality जेनरली normality यहाँ टाई राऊंचा percentage into 10 into density भन्चाँ हामी divided by के रे divided by के normality equal to equivalent with U एला हामी के पनी भन्ने गर्या छाँ यह दी हामी ले यो relation यूज गर्नू छा भन्ने n equal to के हों छारे W into 1000 by E into V into कती पनी density so normality molarity HCl को लागी सेम हुन्छा है normality molarity HCl को लागी सेम हुन्छा so normality लेव अथवा molarity लेव कुन ही फराख पर दाई ना तेशो भाया W दीएको छा कती यती परसेंट हुन्छा तेई वेट हुन्छा in 2000 D भनेगो कती नी density 1.19 divided by equivalent weight HCl 36.5 into volume कती परसेंटेज भाग हुनाले total volume हुन्छा 100 so एलाई solve गार्नो कती याँँछा that will be molarity as well as normality 0.11 molarity भनाउ और normality भनाउ फराख परेना सकीन जा सकीन जा 100% सकीन ए 11.41 लेकिर आचा ता फेरी 0.11 काजर ही आयो सुबिभू अनानू रेवी काजी ले फेरी लेकनू भाद छा 11.41 11.41 भन्दाइचा बनाले यो आतंक गर्नू भाएना है नावा फेरी तो ड्हल दिन जा कती जानाता अनी तो क्याल्कुलेटर लिये रहता कुदे आ कुदे होन जाता जरनाई फोर नंबर देखिनू न सर देखाऊ जुए केचित पाका बभिशेकों इंजिनियर होती में अरू यार एसरी पर्ने वेलामा बत्ती गई दियो भन्ने तो गारो खलाई हुँँचा बनाता कुने नाया इन्वेंचन गर यार अनि पोता लठेक छा कसरी आरे 20 ml योजुन कमपाउंड को सलूसन छा तेलाई न्यूटलाईज गरना लाई यो चाहिँचा मानो नाया येलाई 20 ml गर दियेको भाए 20 ml 0.1 normal HCl येलाई न्यूटलाईज गरना लाई चाहिए बन्ने यो 20 छा यो 20 छा बने इसको normality पनी 0.1 होला नी 19.8 भाग होना ले थोरे कम भई दियो So it comes out to be 0.099 Why this bracket यहां किना लेखे हो हामी किना दियेको चाहिए किना दियेको चाहरे To get to find the normality of sodium carbonate Clear चाहा प्रसंण Water of crystallization एक चोटी फेरी बुजाई दिन उन्न तेशो भाए Water of crystallization को लागी ये शरी आक रोकेट हो Water of crystallization को लागी के भन्याँ चाहा हामी लाई भन्याँ यो मा मेट दिये यहां बाटा normality हामी लियाँ Water of crystallization को लागी तीमी लाई भन्याँ चाह कुन नहीं पनी compound को Equivalent weight आयो Molecular weight लेऊ पछी Water of crystallization लिना सकिन चाह जस्ते ये उटा compound चाह ये उटा compound के चाहरे यो अरको compound ती रमल डोड़े आया थोरे तीमी अर लाई ये उटा compound चा COOH 2 dot XH2O ये इसको Molecular weight हाई 90 रे हाई Molecular weight सोद्दय चाह यो Hydrated होला की एनहाइड्रस होला Hydrated की एनहाइड्रस सो एसमा क्या आयो अब एसको कती हुन छा रे एसको आफ़ई मा Carbon, Oxygen, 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 Hydrogen होल्टू सो यो कती हुन छा यो आफ़ई मा हुन छा 90 अब भनाता 90 प्लस XH2O इक्वाल टू 90 नहीं छा रे तेसो भाई X को भाईलू कती आओ छा नी यो भने को ते 18 भाई फेरी सो अब भनाता X इक्वाल टू हुन छा 90 माइनस 90 डिवाईड़ बाई 18 भनाली यो तो भाईना नी 0 X को भाईलू कती छाई न तरह येदी यहाँ येदी यहाँ अब भना X को भाईलू कती आओ ला सो अब भना X को भाईलू कती आओ ला सो अब भने S को कती 12 इन्टू 2 दोईटा कार्बन 16 इन्टू 4 चारोटा अक्सिजन प्लस 1 इन्टू 2 दोईटा हैडोजन सब मिलाए रहुंचा 90 तेसो भाई यो 90 प्लस X H2O यो दोईटा मिले रहन 126 भागो 126 X इक्वल टू कती आओ छरे 126-90 divided by 18 वाटर को वाटर भने को कती 18 सो वाटर को 18 भाई वाटर को कती हामिया लेख दियो रे वाटर को 18 तेसो भाई अब कती आओ छायो 2 सो याँ एसको फर्मूला क्या हुना आओ छारे फर्मूला आओ छा COOH होल टू डॉट टू H2O वाटर अफ क्रिसलाइजेशन क्लेर छायो क्लेर छा अब सुदीप जीले सोद्नु भाई चा मॉलीकूलर वेट 140 का सरी याँ एकु भाईलेंट वेट तिमीहरूले नहीं भने उकती आयो रे 70.07 अब भना कसको एकु भाईलेंट वेट यो आयो भने इन्टू 2 गर दियो भने तो मॉलीकूलर वेट आऊंचा नी भाबू 140.14 आऊंचा नी आऊंचा सुदीप जी next question क्ये भने को छारे यो गरी सक्याँ 6th number यो निउटलाइजेशन भला टाइप मा आई रहा आऊंचा है हाउ टू सॉल्व प्रोसेस मात्रे हामीले थोरे सुन्दिनू छा 40 ml 0.5 नॉर्मल एन्यो एच एउटा छा बेस रा अरको छा एउट सोद्दै छा एउटिक बेसिक निउट्रल दुईटै इक्वल भायो बने निउट्रल एउटिक बढ़ी भायो बेसिक तो एउट्मा कासरी स्वल्व गरने एलाई एलाई पनी एउट छा बने वन नॉर्मल मा चेंज गरऊ अन हाउ solution can be changed to one normal guys what is the process what is the process of changing solution into one normal we just need to multiply B into N very good B into N सो यह total कती total volume कसको नी total volume of acid कती आउँँछ base पहिला दिएको छा बने पहिला base लिहालो पहिला base दिएको छा बने base लिहालो total volume of base कती दी रहा छारे ए अनुभाव छाता बल्लम नोट गरेता नोटिस गरे हो ठेक छा total volume of base total volume of base बने को VB into NB सो आउँच कमस आउँट गाईस 40 into 0.5 45s are 20 20 ml 1 normal base भायो अब चाहिए total volume of acid कती रहे योपनी V into N योपनी V into N कती होंच 12.5 को 6.25 सो यो आउँच 6.25 साइद अब भान 6.25 ml 1 normal VB into NB बने को total volume of base बने को 1 normal मा चेंज गरे हो 1 normal अब बना को बढ़ी चाहिए सो नॉर्मालिटी सेम चाह बनने सेम भालूम भायो ना नूटलाइज हुने हो सो बढ़ की कुन रहे हो बढ़ी कुन भायो base सो since केले एक दिनू परने since नंबर A को लागी A नंबर को लागी since base is more than acid तेसो भाया solution को answer के भायोरे basic गरी सग्या question हो देरे चोठी already अब N-mix V-mix बाला formula लगायारा गरना मिल छा sir मिलना ता मिल छा बाभू मजा आले मिल छा है मिल छा त्यो diluted और non-diluted बाला मात्रे हेरने अरुता उस्ते हो अरुता 5-mix 4-mix मा सोदे ना ने यो question देरे मा सोदे बने कती max 2-mix सो 2-mix बाला question मा max कातने ठाउं छाई ना मिल छा 2- question 4-mix बाला आओ ते बाला diluted non-diluted द्यान दिनू अला अब असमा के गरने also calculate the normality of mixture सो भनता कती acid बाकी रहोरे base बाकी रहोरे how much base left so यही बाटा solve गर्चो continue गर्चो now volume of base left volume of base left कती left बाकी रहो 20-6.25 कती बाकी रहो 13.75 ml 1 normal base बाकी रहो mixture को चाहियो volume of volume of base left normality of base left volume of mixture कती बाब नानुता बाई संगा how much is the volume of mixture guys tell me guys need to be clear yes volume of mixture is always taken from question if you remember I have already told you guys volume of mixture is always taken from question कि ना कि mix तो यो दो इटालाई ना गरे को हो जही ले so यो दो इटालाई mix गरे बाने volume of mixture कती आउने बाई रहो volume of mixture आयो 65 ml so normality of mixture यहाँ बाटा आउन्छा कि यहाँ देना normality equation यूज गरे रहा so normality of mixture इक्वल टू कती बाई रहे जुन बाढ़ी होंचा solution तेस्तो base body solution basic acid body solution acidic अब बाँकी कती रहे हो तेस्तो रहे हो अब वेट बालाई दिये को छा भने के रहे वेट बालाई दिये को छा भने यह उटा को volume भने को volume of mixture so next माँ होला कते हेरो 7 नंबर को यहाँ दिये को छा ठ्याक के आयो 0.4 gram NaOH is added to 100 ml N by 10 HCl अब का सरी करने important question मानें चाहे plus 2 को point of view माँ जा दे चाहे हेरा ता total volume of acid कती total volume of acid total volume of acid भने को भने को भायो B, A, N, A तो भने को कती रहे 100 into 0.1 100 into 0.1 भने को कती 10 ml 1 normal acid भायो acid अब बेस को वेट जुन चा तेलाई पनी कती नॉर्मल मा ultimately change गरने होरे हामी बेस को जुन वेट दिये को चा तेलाई पनी at end कती नॉर्मल चाहे हो 1 normal B into B 1 normally चाहे को हो so for for volume of base volume of base को लागी के W जाता पाइस अगा 0.4 ग्राम अनी equivalent weight छा NAH को 40 अनी normality कती छारे normality 1 नहीं ली दियाँ किना की चाहे को हो at the end 1 so 1 normal चाहे हो बने volume कती आउंचा अब भन्नुस्त volume कती आउंचा रे volume equal to कती हुनचा W into 1000 from normality relation from normality relation upon equivalent weight into N अब कती रे W बनेगो कती छा 0.4 into 1000 equivalent weight 40 into 1 so यो एउटा 0 cancel भायो यो भायो 40 by 4 भने को कती रे 10 ml so 0.4 ग्राम भने को 0.4 ग्राम भने को 1 normal येदी ली नचाँ भने 0.4 ग्राम लाई 1 normal बनाऊनू छा भने 10 ml उनचा so base पनी कती भायो base पनी भायो 10 ml 1 नर्मल acid पनी छा 10 ml 1 नर्मल so solution कस्तो होला आरे दूइटै equal equal भायो भने कस्तो neutral neutral भायो भने pH कती 7 normality कती salt को आउँछा acid base को हुदाईना 0 भायो clear चायो clear चाबाब नानूहरो थोरे confusion होला है यो 1 नहीं कीना लियो 2 कीना लियेना 10 कीना लियेना हो यही भन दे थिये अब भना आई यो acid को normality दिये को थियो 0.1 कती माँ change गरे हो नी acid को normality कती माँ change गरे हो 1N 1N माँ change गरे हो भने base life बनी जत्ती राख हो तिमी 2 राखा 5 राखा 10 राखा 100 राखा जत्ती राखा तरा इंड माँ कती माँ change गरनू पर ने हो 1 ते भायरा base को 1 fix गर दियो मानाओ Li 1 न गरे रा Li 0.1 गरे हो भने यो कती आउं छा नी 100 0.1 गरे हो भने 100 टेन टाइमस ले बढ़े हो नी यो घाट यो 10 टाइमस ले यो बढ़े हो अब यो 10 लिएको भाय यो कती आउं थे हो नी यो आउं थे हो 1 तेसो भाय फेरी 10 रा 1 लाइ मल्टिप्लाइ गरे पची 10 नॉर्मल 1 ml भने को तर 10 ml 1 नॉर्मल हो नी अब भी न्मिक्स मेथड बाटा करधा 0.4 ग्राम लाइ नेगलेक्ट गरधा होंच शर मिल दैना बाबू 0.4 ग्राम लाइ तिमी समा चेंज गरा अईले लाइ तगा न्यूट्रल भाइ दियो अहीले लाई नियूट्रल भई दियो सो मिक्सर को नॉर्मालिटी को कुरा भने को साल्ट को नॉर्मालिटी आया हाल छा मिक्सर को नॉर्मालिटी भने को सर यो कोस्चन का सरी गरने सर हजुर लाई भने को थ्रिटा अब है रहा है अईले कोई-कोईले मैसेज पठाई रहा चा तो मैं लिए हेर ना खोजे कि कल्ले हो यो एस तो काम क्लास को ठाइम मात हुदे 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 ना फेरी क्वेस्चन तती मीरूप पठाऊं छो कहले काहीं तर तेसमा जानकारी करायते हुँदे मनमने नरी चाउने मास तो यस्ते ही आज आठवजे सम्माक ट्लास मां छो ते बाया आज क्वेस्चन में खेरने वाला च्ऐन अब क्लास में 8 भजे राधी सम्मा छवने मान खेर हाई अन्यधान लिने तेल लाई अब कुरा आयो एसको यो भायो सक्यो एसमा नूट्रल सॉलूशन आको हुना ले येदी नॉर्मालिटी अप मिक्सर छा बने त्यो साल्ट वह आल छा तेसो भाया कती एसीड कती बेस मिले रा तेती नहीं सॉल्ट बन छाए मिक्सर बनी हुन चाह 10 emi यहा त्योंच व्यक्षर वोलूम लॉलूम नॉर्मल नॉर्माल वालूम नॉटनी हुनक craving day कती मिक्सर गौम को हुन चाह 100 emi लौमाल मिक्सर को वालूम हुन चाह 100 emi लौम वीखश को क्या क्यायो वालूम से रौ सब्बई कोस्टन मबरू यो स्कान कसरी गरने होला मनिकालूं लाईले स्कान करी आलने नबर मात्रे चेंज गरने को छा या कोस्टन आय रहा छा एक्स ग्राम केल्सियम कार्बोनेटी रिक्स कम्पलीटली विथ 50 ml 2 normal HCl calculate the value of x दोईटा तरीका छा एउटा के एउटा यो भयो के रे x चाही हो एसको रह एसको दियेको छा बन्नाले यो एउटा हुना सक्छा w by e equal to b a n a by thousand एउटा यो भयो तर फेरी plus 2 ले के भंदई छा हा मिलाई plus 2 ले भंदई छा थोरे तिब्रगाती जीवन छाती न गरों पेसेंस राखाऊं तो पेसेंस राखदा खेरी यो जुन एसीड छा यो कल्लाई निउटालाईज गर दई छा metal carbonate लाई तो since acid neutralizes calcium carbonate since या लैंगोज ले एक दिनू परने ता पहले plus 2 को बेसिस मा since acid neutralizes neutralizes कल्लाई निउटालाईज गर दे छारे calcium carbonate acid ले calcium carbonate लाई neutralize गर छा so volume and normality volume and normality of acid acid is equal to is equal to volume and normality of volume and normality of base carbonate volume and normality of carbonate volume of normality of calcium carbonate CaCO3 तेसो भाय के भायो रे तेसो भायो बॉलूम CaCO3 को कती भायो ता पाई संगा 50 ml normality कती भायो CaCO3 को normality भायो 2 N weight कती जरे calculate करने हो equivalent weight calcium carbonate को मेले भने भने थिये जीब्रो में लाखना लाई 50 So x को कती आउंछा रे W को W इक्वाल टू कती आउंछा So W इक्वाल टू आउने भायो हामी लाई N इभी माथी को तला डिवाइड भाय थाउजेंड N इभी भाय थाउजेंड भने को कती आउंछा N इभी 50 को 200 100 को 5000 भाय थाउजेंड भनना ले 5 ग्राम यह है So यह Volume of acid और normality of acid भने काई कसको भायो Carbonate को Because carbonate neutralized with acid यह भायो इस तो question हरू सोज़ा 2 max 3 max मा Next मा जाउं What volume of 5% NaOH What volume of 5% NaOH are required to neutralize 2 normal of desi norm 2 normal 2 liter of desi normal So एसको volume कती चाहिए लारे What volume of 5% NaOH 5% NaOH दिये पची एसको normality आउंछा की आउंदाई न N equal to कती हुन्छा Percentage into 10 divided by equivalent weight So percentage 5 into 10 divided by कती रे 50 by 40 बने को कती हो 50 by 40 बने को 00 cancel भाय 5 by 4 बने को 1.25 यो भाय 1.25 N भाय एउटा यो भाय अब नर्मालिटी यो भाय बननाले NB यो भाय अब अब NB यो भाय भाय बने VB कती VB कती VA कती छारे VA छाता पाइसांगा 2 लिटर 2 लिटर रह N A कती छा N A छाता पाइसांगा 0.1 N सो आउचा किया ओंदेना VB From normality relation लेख दिनू हला प्लस टू को लागी VB इक्वल टू कती हुन छारे VB इक्वल टू VA N A N A इंटू VA डिवाइड बाइ N B So N A छा 0.1 इंटू 2 दिवाइड बाइ 1.25 0.2 दिवाइड बाइ 1.25 कती आउंचा बाबनानु हो 8 को देखाउनू न एक चोटी आउ देखाउनला So यो एक जना ले लेखनू बाइचा 0.16 हो रहा? आँ, very good 0.16 normality of, sorry, volume ml कि लिटर? लिटर रहे? अब ml मां दिए कुछ हाब अब लाइग कनवर्ट कर दिने अब अब अईले लाइग के मां आए रहे volume अईले लाइग आए volume लिटर मां दिस माच लिटर अफ एने ओएच आई? हुन्जा एसको लागी मैं ले उटा आर के रिलेशन लेखावने गार्या थिये केनी? normality percentage बाट लिने हो भन्ने W into 1000 by E into V W कतिरे? 5 into 1000 equivalent weight कतिनी? 40 into कतिनी? 100 percentage बन्ना ले 100 So 160 ml देला अथवा 0.16 लिटर देला जे दिन छा लिटर मां question दियेको छा So लिटर मां answer ले आराच छोड़ दीने ML मां change ना गरने गर्दानी भग तेती खासे फरक पर दाईने 9 number 10 number मां के दियेको छा ने? If x ml 0.1 normal acid है नो साई? Is mixed with 200 ml y normal base 0.1 gram equivalent of NACL is formed Find the value of x and y क्ये होला? Density test मां दियेको थिये न सुशिल जी Density नभाग हुनाले लिये न Density दियो बने लिने चाईन बने न लिने 10 number को question मां जाओ 10 number को question मां के रे 10 number को question मां भने आचा एउटा acid छारा अरको base छा बना तबाबनानू हो कुन acid रा कुन base होला? कुन acid रा कुन base? Salt दियेको छा ने? सो acid के base के HCl NaOH सो question यही हो अब आंसर आई हाले हो HCl लाई NaOH संग रेक्शन गरायो एले के दिन छारे NaCl plus H2O अब अब अन्नोस NaCl कती बने हो? 0.1 gram equivalent तेसो भाय बेस पनी कती होला 0.1 gram equivalent Acid पनी कती होला 0.1 gram equivalent 1 gram equivalent is always acid utilized with 1 gram equivalent of base आई जही ले So salt को gram equivalent दियेको हुना ले acid रा base को पनी भायो रा salt को formula बाट acid base आयो अब यो 0.1 gram equivalent Equivalent weight हुन्चा HCl को 36.5 0.1 gram equivalent बने को हुन्चा 3.65 यो कती हुन्चा रे? 4 Equivalent weight हुन्चा 40 So यो भायो अब यहां बना weight भायो So W भायो तेस पची के छा रे? N छा कती 0.1 N अनी के छा? अनी E छा कती? 36.5 So X ML भनना ले X ML भनना ले volume भने हुन्चा Volume को value आउंचा किया हुन्दैना? बन्नुस्तवाब नानु हुन्चा Volume को value आउंचा किया हुन्दैना? So volume equal to what? यो भायो HCl को लागी आउंचा को कती आउंचा? Weight दियो अनी normality calculate करनू परने हो volume दियेको छा volume कती दियेको छा? 200 ml अनी अर्गो के दियेको छा रे? equivalent weight formula छा यो भायो 40 So यहा normality आउंचा कि आउंदा ही नता पाहिं सागा? आउंचा कती आउंचा? 100 ml भन्नु भाहा छा एक जाना बाबू ले एसको एसको कती भन्नु भाहा छा रे? 0.05 N 0.05 N 0.05 N हुन्चा है यो? बन्नुस्ता? हुन्चा भावनानु अरो? कुण है confusion? किन की gram equivalent salt दियेको छा So यती gram equivalent salt हुन्चा same gram equivalent is acid and base 1 gram equivalent of acid neutralized by 1 gram equivalent of base to give same gram equivalent of salt So weight का सरी थाब आयो? अब अबना 1 gram equivalent HCl छा भने कती होला रे? 1 gram equivalent भने को क्ये हो? 1 gram equivalent भने को equivalent weight हुन्चा equivalent weight त्यो कती हो रे HCl को? 36.5 So 0.1 gram equivalent भने को 10 times less त्यो भने को 3.65 रा NAOH को केस मां 40 छा त्यो भने को 4 clear? स्मृती everybody सब बैं जना है नाम कसे को लेन छा तो बोड में जसको नाम देखीन छा ते नाम लेदीने हो ते बारा तेस तो माइड नावर ने एक चोटी 9 नमबर देखाई दिनू न काहां बैक कुरा गर छा यार मान छे काहां काहां पुगी सक्यों अगारी जाने कुरा छा यहां पथारी को खुरा गर दे चला हती पनी 9 नमबर 10 नमबर पनी भायो लेट्स मूब आन तो 11 नमबर 11 नमबर मा जाओ 11 नमबर केज आरे यो find the basicity and equivalent weight of H2SO4 यहां रहा है H2SO4 H2SO4 गयरा चेंज भाईरा आछा HSO4 मा so H2SO4 को basicity कती होला नी 1 equivalent weight कती होला नी equivalent weight होला molecular weight by basicity त्यो भने को कती होनी 1 त्यो भने को answer कती आऊं छानी 98 divided by 1 भने को equivalent weight 98 हुन जायो 10 को answer सोद दे छारे फेरी पचारी को कुरा गर दे छा केटा यहां यो answer हो S को answer यो X भने को 100 ml रव Y भने को 0.05 N यो भायो Y यो भायो Y यो भायो X भायो नेक्स्ट मा मूब कराऊं 10 11 पची 12 अब यो simple simple question अरू दिये को छा यो अल्लेडी है मिला आऊं छा Find the normality normality बने को के बने थियो number of gram equivalent त्यो बने को के थियो weight of H2SO4 into 1000 divided by equivalent weight of H2SO4 into volume of solution so weight of H2SO4 कती छारे ता पहिशांगा 0.49 into 1000 divided by equivalent weight 49 into 100 यो नर्शरी ELKG वाला कोस्चन दिये को छा कती आऊं छारे यो दोई टा 0 cancel भा यो भा 4.9 49 0.1 N अब नर्मालिटी न दियेर molarity दियेरे कती आऊंछ molarity भने को normality upon basicity so 0.1 divided by 2 भने को 0.5 0.5 0.05 M so normality molarity के दिन छा त्यो हेर दिनु परला molality को फर्मूला बंदे नुशन molality को फर्मूला के हुँचा बाभू फर्मूला भने molality को लागी भने so molality को फर्मूला तिमिलाई इंट्रांस मा महिले भने थिए percentage मा change गर दिनु अनि त्याहा बाटा लिनु percentage मा change गर दिनु molality को फर्मूला हुँचा weight into 1000 जती weight दियेको हुँचा जती percentage हरू हुँचा divided by केरे molality मा हुँचा molecular weight into केनी weight of solvent weight of solvent रयो चाही weight of solute यो फर्मूला अगी पनी सोद्या थियो नेत्र देरिता नाव छालाग छा molality को तो बेटने कईले मा संगा आरा पीयमा मिला आरा टाइम कुरा गर होला यो भायो question number 12 next मा जाओ question number 13 how many moles how many moles of H2SO4 is required to neutralize 5 liter 1.5 normal NaOH moles को कुरा भने वाई योटा हामीले के कहीले पढ़ा थियो भने molarity equal to हुँचा number of moles रभ volume हुँचा लीटर मा यो volume हुँचा लीटर मा अब how many moles of H2SO4 H2SO4 को moles कती रे यो भने को NaOH plus H2SO4 जुन हुँचा यो हुँचा Na2SO4 plus H2O कती H2O 2H2O balance करनू पर चाए moles कोरिलेशन यो 2 moles भने यो कती moles हुँचा नी 1 mole अब इसको ददी एको छा NaOH को normality molarity सेम हुँचा सो NaOH को mol कती हुँचा नम्बर ओफ mol of NaOH कती हुँचा बाय बनाता नम्बर ओफ mol of NaOH कती बाय रे क्ये हुँचा फर्मुला number of mol बने को molarity into volume molarity into volume लिटर मा molarity कती छरे 1.5 normality molarity सेम हुँचा रव volume कती छा 5 सो कती हुँचा रेयो 7.5 mol अब 7.5 mol NaOH छा बने how much mol is the H2SO4 guys सो एठेस यो हुँचा 2.5 रेयो हुँचा 3.5 सो 3.75 mol के रे H2SO4 हुँचा के टा के टी हो answer हुँचा यो हुँचा बाबनानु अरू mol को के बने को के हो molarity equal to number of mol by mol by volume in litre अब अब number of mol मने को के हो रे molarity into volume in litre सो number of mol का सको आयो NaOH को and according to balance chemical equation if if we have 1 mol of H2SO4 then that need 2 mol of NaOH 7.5 that's why H2SO4 become half clear everybody फेरी बिकास ले भने 11 देखाऊनु ना 30 मा हमी पुगिस 13 मा पुगिस आके हो केटो नेत्र जांग 9 लेख देचा था केटो कुने प्रब्लम बाबू बनाई कुरा कराऊ केई छा जुनायद ले भने येस डेंजर next very good अली बुझे न कुन बुझे न केटो कुन नम्बर normality रो molarity सेम होन छा ये तिरो चमचा मा पानी राक चमचा बनाले श्पून हो अब यो अउनलाईन मा फेरी बोल रहा हमीले न न फीजकल मा पानुला मा याद पारने फीजकल मा चमचा बननू बातियो चमचा बनाले श्पून के बननना खोजनू बातियो मऄ डीटेल मा सम्झा आउला ऑनलाईन साथी मिएहरू न बननू NAOH को ACCDT Memory मुलारिटी इन्टु बेस को केस मा हुँचा, ACDT, अब ACDT कती हो बाभू, 1, so normality, ACDT equal to 1 छा ते सो बार्मालिटी equal to molarity, molarity equal to normality, जेली दानी भायो, number of gram equivalent बने को number of mol, NAOH को केस मा, बोज्यो सर, थैंकियो, सुदीप कोईराला जी, very good बाभू, next number मा 14 आयो, what volume of water should be added to, what volume of water should be added to 200 ml 3 normal, factor एती दिये को छा, to make it exactly dc normal, अब एरा है, कती volume एड गरने, 6 कती, 203 F, सो एलाई हामी के गर चो बनने, एलाई हामी बन दिन छो, initial, initial, रफाइनल कती बनाऊनू छ, dc normal, सो इसको लागी मा के बनने का रहा थी हैं, बनने, गिवेन लेख दिने, प्लस 2 मा, गिवेन लेख दिने, 203 F, एलाई सब एलाई मल्टिपलाई गर दियो बनने, सर्टेन ml सर्टेन नॉर्मल आऊंच, रत्यलाई dc नॉर्मल मा चेंज गरने हो, हाँ, सो यो हुन्च, V1, N1, एक्वल टू, V1 प्लस X, वोलूम अफ वाटर एड़ एड़, N2, V1 कती छ, 200, इन्टो, कती रे, 3, इन्टो, 0.97, यो भायो, एक्वल टू, V1 कती छ, 200, प्लस X, हाई, N2 कती नी, N2 कती रे, N2 भने को छ, 0.1, X को भायलू ले आई दिनुस्ता कती आऊंच, वोलूम अफ वाटर एड़ेड, तरह फेरी, यो भायो, अबजेक्टिव तरीकाले, प्लस 2 मा कसरी, प्लस 2 मा कसरी, प्लस 2 मा के भन्यों भन्ये, प्लस 2 मा भन्यों, यो छ, V1, र, यो छ, N1, फैक्टर दियेको छ, भन्ये, यो दोई टालाई पहला मल्टिप्लाई गरी हालने, अनि आऊंच, N1, V1 छ, यो दोई टालाई मल्टिप्लाई गर दीने, N1 आई हाल छ, V1, N1 भायो, V2 कैलकुलेट करने, सो V1 भायो 200, N1, कती भायो, N1 भायो 3, 0.97, अनि V2 कती छ, यो कैलकुलेट करने, N2 कती छ, 0.1N, अब के, V2 एक्वाल टू, from normality equation, लैंग्वेज लेख दीने, normality equation, V2 एक्वाल टू, कती हुन्छा रे, 200 इन्टो 3.093 इन्टो, 3 इन्टो 0.97, डिवाइद भायो, 0.1, अब के, अब भॉलूम ओफ वाटर एडेड, भॉलूम ओफ वाटर एडेड एक्वाल टू के नी, यो हुन्छा, मोर माइनस लेस, मोर जुन आउंछा, त्यो माइनस लेस कर दीने, सो यहां आउंछा, माइनस लेस गर दीने, 200, सो यहां आउंछा, बन्नुस्ता कती आयो, 5.62 लीटर एउटा ले लेखनू भाया छा, माथीको आउंछा, 5.620 ml, येस, सो यहां आउंछा, हामी संगा, 5.620 ml, कोस्चन यो के सो देओ, कोस्चन सो देओ, ये उटा बोटल छा, कती नी, बोटल छा 200 ml, है, येसको नॉर्मालिटी छा, 3 ml, 0.97 फैक्टर, सो एलाई हामी बनाउनू कती छा नी, 0.1 n, अब, अब, नॉर्मालिटी घटावने हो बने भलूम के हुँचा, बढचा, सो बलूमा फटर एड़ेट, 5,620 ml, 5.62 लिटर, यो बलूमा फटर एड़ेट, इवापरेटर सो दिरा आचा, अस्तिपनी 79 मा सो देओ, ये उटा येस्ते कोस्चन, नेक्स्ट मा, when 10 ml HCl, 10 ml N by 10 HCl mixed with 20 ml N by 10 H2SO4 solution, and HNO3 solution, एशिद बाला मिक्सर आयो, सो यहां B1 N1 लेखनोस, B2 N2 लेखनोस, B3 N3 लेखनोस, कि नकी तिन्टै एशिद छा, ये उटा लेखनोस, Bm तिन्टै लाइज जोरे रा, Nm लेखनोस, गर दिनोस, सो तपाइशांगा किया आँछा रे, Nm equal to Nmix equal to होंछा, B1 N1 plus B2 N2 plus B3 N3 divided by कतिरे बावनान हो, Bm, यो, जती आँछा, will be the answer, clear guys, if any confusion, किना की हामी अल्रेडी सकाई सक्या चाऊं, क्लस्टो, सब भई परी सक्या चाऊं, so I don't think you have more difficulties, you just need to find revision, थोरे clear भई आलो भने रा, clear चाऊंगा, 10N by 10, 20N by 10, 30N by 10, तर, यो, M by 10 गर दियो भने, फेरी एलाई कति ले multiply गरनू पर नेरे, 2 ले, M by, molarity येदी छाऊ भने, है, S माँ HCl को normality कति होला, येदी सोधियो भने, normality of mixer ता सोधियो, HCl को, अथवा H2SO4 को, अथवा HNO3 को कति होला रे, सो, HCl कति छा, volume of HCl छा, आमे संगा, 10N, normality HCl को कति छारे, 0.1, अनि volume of mixer कति हुँँचा ता पाई संगा, कोस्चन बाटा लिने हो जाईले, volume of mixer is always taken from question, सो, 10, 20, 30, 30, 60, सो, यो, भायो 60, तेशो भने, normality of mixer कति आँँचा, येदी बेला, कि रे, mixture मा HCl को, what will be the normality of HCl in the mixture, सोदन सक्छा, अबजेक्टी मा सोदिरा आज, सो, यो, भाव 15, कुने confusion भाव नानु हरू, कुने confusion, सहब अने, बनीशी हो साई, के टागेटी हो, डॉन टेक टेंशन, टेक टेंशन, टेक टेजी, everything will be fine, सो, नेक्स्ट कॉस्टन मा जाओ, नेक्स्ट कॉस्टन नंबर 16, what volume of 10 molar NaOH and 2 molar NaOH should be mixed together, to make 3 liter, के नी, 3 liter के बनाऊनु छा, 3 liter बनाऊनु छा, 8 molar NaOH, इसमा के बन्यो नी, इसमा क्वेस्टन ले यो भन्ना खोश देच्छा, solve तो आफे तरीकाले गर्णू, बुजे कैई छा, एलाई के बन्दै छारे, एउटा बोटल मा 10 molar NaOH छा, औरको बोटल मा कती molar छा, 2 molar, अब, एस बाटा कती भोलूम लियाउने एता, रएस बाटा कती भोलूम खन्याउने, कती बनाऊना लाइनी, बनाऊनू पर ने भोयो कती रे, 3 लीटर, 8 molar, तो अब भन्नूस, एसको 10 molar नॉर्मल सेम होएने, एसको लागी फरक परे ना, मिक्स्चर रहा, HCl को नॉर्मालिटी भैलू मा सेम आवने छुटे कुरा हो, तो रहा सेम भने को होएना, HCl रहा मिक्सर को, मिक्सर को के होँचा, सबबई को सम, मल्टिप्लाई को सम, डिभाइडे रहा बोलूम अफ मिक्सर, HCl को मिक्सर मा कती होँचारे, बनना ले, इंडिविज्वाल फ्रॉम दा मिक्सर, इंडिविज्वाल फ्रॉम दा मिक्सर, आउँ देचु अनू बब एके जिन मा, त्री लिटर एट मोलर, अब हैर आई, S को, V1, M1, N1, जे बनो, S को के दियो रे, N1, S को के दियो रे, N2, अनि, S को भन्यो, V1 कती, S मा, 8 गरने, S को भन्यो, V2 कती, 8 गरने, टोटल कती बनाऊनू छा, 3 लिटर, S को V1, ये दि, X लिटर भाय बन्यो, V2 कती हुँँचारे, 3 माइनस X, है, S को, रिलेशन के हुँँचा, S को लागी, रिलेशन के हुँचा, एस्ता को लागी, एस्ता को लागी, रिलेशन हुँचा, हामी संगा, V1, N1, प्लस, V2, N2, एक्वल टू, V, F, N, F, फाइनल, V1 कती छा, X, N1 कती छा, 10, प्लस, V2 कती छा, 3 माइनस X, N2 कती छा, 2, एक्वल टू कती रे, 3 into 8, सो यो भायो कती, 10X, प्लस कती, 3, 2, 6, माइनस कती, 2X, एक्वल टू कती, 24, सो 10X बाटर, 2X गायो, रिले, 8X बांकी रहो, रिले, 6 एता आयो, बने कती बांकी रहो, 18, सो कती रे, 8X, सरी, एलाई, सॉल्व गरो, सॉल्व गरो बने क्या होंचा रहो, सॉल्व गरो बने क्या होंचा, 8X इक्वल टू, 8X इक्वल टू 18, सो X इक्वल टू 18 बाई, 8, कती रहो, 2.25 लिटर, कसको बैलू, X को, X को बैलू आयो, 2.25 लिटर, तेशो भाई, Y कती आयो रे, अरको, 0.7, 6X होला निवन्चा, कसरी, 326, नाई, 6X कसरी होंचा, X तो 2 ना होंचा, एल्ले, एलाई मल्टिप्लाई गरो रहे, एल्ले, एलाई मल्टिप्लाई गरो, सो 6 माइनस 2X, है, सो X भाई एती, अब X भाई एती भन्ना ले, यो कसको भालूम होरे, भालूम अफ, NaOH, 1st भालाई, सो यो भाई वो, 2.25, K, ML, लीटर, कती, 10 मोलर, यो लिनू परेव, राई को भाई वो, 0.75, लीटर, कती मोलर, 2 मोलर, यो दो इटालाई मिक्स गर दियो भन्ने, कुन हों जारे, यो 3 लीटर, 8 मोलर, है, सो यो, दिएको छाता पहलाई, अनुबब लीटर, कुरा भन्दे थियो, यो individual case मां कसरी जाने, इसको एक चोटी फेरी मां भन्ना खोजे, यो एराई, यो कस को दियो नी, यो कस को आयो, मिक्सचर को, मिक्सचर को, अब के सोद्दे चाने, find, इसको लागी आई, इसको लागी आगी के भन्ना थिये भन्ने, next question सोद्दे चा, find, normality of, HCl, in the mixture, HCl in the mixture, अथवा H2SO4 in the mixture, अथवा HNO3 in the mixture, सो के गरने, HCl को के मा calculate करना भन्ना भन्ना चा, मिक्सचर मा भन्ना ले HCl छा कती, 10 ml 0.1 normal, रा मिक्सचर कती छा, 60 ml, सो के हुन्छरे, N-mix HCl को, volume of HCl into normality of HCl, divided by कती रे, volume of mixture माना सोद्दे छा, सो HCl एक लई हुदा खेरी, माथी, मिक्सचर मा हुदा खेरी कती, सो यो कती हुन्छरे, HCl कती, HCl भने को 10 into 0.1 divided by 60, यो भने को कती हो, 1 by 60, यो N, के कोरे, normality HCl in the mixture, तर यहां के सोद्दे छा, mixture को, mixture मा को acid, HCl को कुरे गार या छे नित्या, सब ये acid mix भारा कती हुन्छा normality, सो यो, योड़ा question, 16 नमर पनी हामी गार याँ, सो दे को question हो, हेर नो वहला, कुने confusion भायो, फोन बाकुरा गार ने हामी, बनना ले WhatsApp मा, next मा के दिएको छा, 4 liter HCl is mixed with, 2 liter NaOH, 234 gram NaCl is formed, find the molarity and normality of HCl and NaOH, molarity जती हुन्छा, ते तीने normality हुन्छा, कस कस कोरे, HCl रा NaOH को, सो question ले के बन्यो, HCl लाई mix को संगा गरे, NaOH संगा, कती बन्छा रे, 234 gram, को NaCl, find the molarity, बनना ले HCl को भॉलूम कती छा, हामी संगा, 4 liter, आई, NaOH को भॉलूम कती छा, हामी संगा, 2 liter, अब एकुभालेंट वेट NaOH को कती हुन्छा रे, 40, S को एकुभालेंट वेट कती हुन्छा रे, 36.5, अब एकुभालेंट को वेट कती छा, तेस पची नर्मालीटी, मोलारीटी आउंछा, अब एकुभालेंट वेट कती छा, तेस पची नर्मालीटी, मोलारीटी आउंछा, अब एकुभालेंट दूइटा को वेट को लागी हामी के गरुनी, कती gram equivalent NaCl बने त्यों चाहिं पहिला पतलाग आई दिनू परे हो सो भनात ग्राम equivalent को formula क्या हमी परहा थियो रे gram equivalent बने को क्ये हो gram equivalent बने को given weight weight in gram divided by equivalent weight so weight in gram कती हुँँछ रे weight in gram कती हुँँछ weight in gram दियेको चा 2, 3, 4 equivalent weight कती चाहे NaCl को 23 plus 35.5 23 plus 35.5 बने को 58.5 so बन्नुस्ता कती gram equivalent आई रे बाबनानु अरू how much gram equivalent over here 4 4 gram equivalent येदी NaCl बन्छा बनने if we get 4 gram equivalent of NaCl then how much gram of equivalent acid and base how much gram equivalent acid and base can you guys same must be same so 4 gram equivalent बन्ने ये बाबने 4 into 36.5 किना की ये 4 gram equivalent बाबने ये पनी 4 gram equivalent रह ये पनी 4 gram equivalent so दुटे 4 gram equivalent अब एसको वेट कती 40 इन्टु कती रे 4 into 40 4 into 40 same 4 into 40 so 4 gram equivalent रे इन्टु 40 is it clear to you all guys are you clear so with the help of relation you are already aware with you get no बन्चा फेरी ये डाल नखोजे को हो आकास अनि ये समान नव बुजने के जाकेट आया हेरा है बालूम दिए काई छा HCL को equivalent weight nursery मा परह गई थिया हू NOH को बालूम दिए काई छा equivalent weight nursery मा आमी परह गई थिया हू दुचार आजार चोटी तेस पची normality कालकुलेटे गरना भन्याचा molarity सेम उन्छा weight कती हो so weight कती हो जती acid तेती नई base तेती नई salt gram equivalent मा अब salt बने हामी संगा कती रे 2, 3, 4 gram so how much is the gram equivalent of NACL NACL को gram equivalent कती gram equivalent बने को given weight divided by equivalent weight we will get gram equivalent weight equivalent weight expressed in gram पर्याति हो आमी सर्चो 58.5 कहाँ बाटा फेरी ढाल चाथ केटा ती मी 58.5 कहाँ बाटा आयो रे sodium को महीले सुन्या थिये नर्चरी ती रे 23 हुन्छा रे atomic weight रे chlorine को atomic weight हुन्छा 35.5 बनना ले यो कती आजा़त केटो 58.5 अब एस्ता एस्ता शानातिना जिनामसिना कुरामा अल्जेव भनने क्ये हो लाता एस्ता ले बन्चा मान्चेता जूदेचा तरह सहीद भई सकेओ जूदो सहीद मुझने माइंड नागार में खाली कुरा हाम रो एस्ते होंचा यो भई एस बाता रिलेशन के आऊँछा रे N इक्वाल टु तपाइं संगाचा अब नानु W in 2000 by E into V एस बाता पनी आऊँछा N इक्वाल to W in 2000 by E into V and as we know as we know acidity basicity and acidity are 1 1 so normality is equal to molarity clear everybody clear याद राखने है important question मानीं छा if salt को weight दियेको छावनने त्याहाँ बाता gram equivalent आऊँछा gram equivalent आऊँछा same gram equivalent acid and same gram equivalent base clear guys clear clear अब एक जना बाभू लेलेकिदीनू sami लेलेख्यो sami फैना su b bu 9 लेलेख्यो S को कती आयो रे 9 1 N R S को कती आयो 2 N अब जथि आऊज त्यत्यपायारू को काम हो next number मा जाऊँ एउटा आज़े question गरिया आलो 30 पाची बाँ की रागा को भोली सकिन अब भोली भोली सुरू को आधी घंटा जाती यो चेप्टर मा हामी कुरा गर छों 30 पाची electrochemistry सकाई दी हाल छों भोली electrochemistry 12 बाला भोली को फर्स्ट हाफ आवर जे जे question छा खोजे रा राखने हाई न भनने पहिले हामिलाई हामिलाई बननाले मौलाई वाट्सप माँ पठाई दीने 2, 3, 4, 5, 6 बजे ती रा 6 बजे तक लासे होला साथ खैर जे होस इसको last one हरी आलो 5 gram diacidic base is completely neutralized by 5 gram चाय 50 ml to normal HCl find the molecular weight of base अब भनाता यो acid ले neutralize गर छा base लाई so acid ले base diacidic base yes यो acid भाय रे ले base लाई neutralize गर छा भनने the volume of acid and normality of acid must be equal with the volume and normality of base so what about volume of base guys how much it must be 50 ml what about normality of base guys it must be 2 N and what is the weight of base it is 5 gram so is it possible for us to find the equivalent weight guys is it possible to find the equivalent weight equivalent weight of base equal to how much equivalent weight of base equal to हामी संगा क्या आउने भाय रे W into 1000 by N into B so W कती छता पाय संगा 5 into 1000 N कती दिएको छारे 2 into 50 so यो 0 गोय यो टा 0 गोय यो 5 पनी 5 पनी गो 100 by 2 बने को कती आयो 50 so since equivalent weight comes out to be 50 and is diacidic so the base molecular weight become 100 molecular weight base को कती आउन्छा रे molecular weight base को आउन्छा तपाई संगा 100 formula छानी equivalent weight equal to के उन्छा molecular weight of base of base divided by के रे base को केस मा acidity so acidity कती दिएको छा diacidic 2 and equivalent weight कती आई रहा छा 50 so you will get the molecular weight by this way clear छा clear छा इसको scan गरना मिल छा मिल देना है ला यो question शरले पठाई जिनों आला मा request करचो है तो मैं ले पठाया को थी है बनाया काच्व मामी तो मिला हुला ति में अरू के इत लागीता हो कसको लागी हो रहा so आज अला एती thank you to you all bye bye रहसका आरूपनी question हरू छान के मिले अल्रेडी दुचारजना लागी पठाई सक्या छू अरू लाई time मिले पठाई पठाउ ला तो बोली पठाया पठाई पठाई काम के हो आमरो हेरदी ने अनी solve गरने फेरी पनी भने तो जून डाइलूटेट नन डाइडूटेटर बालाच्छ तेस्ता पंदरभी सोटा कोस्टा कोस्टें 15-20 कोस्टें गिवन इन ओल्रीज गोल मस्ट नेड़ तो if you are able to solve numerical problem of volumetric analyzation ionic equilibrium then you don't need to worry about chemical kinetics thermodynamics and electrochemistry they are very simple so till next class thank you bye-bye and good night to you all why at least one happy today month we all that you are the